Hello students, welcome back to my channel आज हम हिमाचल के एक और प्राइवेट डेंटल कॉलेज के बारे में बात करेंगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगे इक कॉलेज कब इस्टाबलिश हुआ था इसकी फीस कितनी है इसका कट ओफ अल्रेडी विसे मैंने बता दिया है आपके साथ फिट से इसका गवर्नमेंट कट ओफ और मैंनेजमेंट कट ओफ शेयर करूंगी तो बने रहे हैं वीडियो में तो शुरू करते हैं वीडियो हमाचल डेंटल कॉलेज सुन्दरनगर लोकेशन इसका है सुन्दरनगर हमाचल पर इस्टाबलिश हुआ थैं 1994 में कॉलेज है प्राइवेट एफिलेटिड है डेंटल काउंसल ऑफ इंडिया कोर्स है बीडीएस, एमडीएस, होस्टिल फेसिलिटीज यह सबके लिए हैं इसका प्राइवेट टाइप है फेसिलिटी की बात के लिए तो अकेडमिक फेसिलिटी, क्लिनिकल फेसिलिटी, लाइबरेरी, स्टुडेंट हाउसे, कॉलर्शिप, एस्सोसियेशन रागिंग और तबाको फ्री इंवार्मेंट अभी में सिरफ यूजी कोर्स की बात आपके लिए PG के लिए विडियो बनातूंगी, यूजी में आपके बस जो BDS है, उसके लिए 60 सीट से है, चार साल का आपका अकेडमिक एर है, और वन येर का इंटर्शिप है, टोटल फाइव येर्स का कोर्स है, और इंटर्शिप मेंडेटरी होता है, एज क्राइटेरिया minimum 17 years at the time of admission होना चाहिए, eligibility criteria भही ऐसा नहीं है कि BDS के लिए कुछ अलग ही होगा, कि MBBS के लिए अलग है, I use courses के लिए अलग है, ऐसा नहीं है, सब के लिए eligibility criteria सेम ही होता है, तो plus 2, आपका कोई सा भी board हो, ICSC, CVSC, state board, पास होने चाहिए, और आपके at least 50% marks आने चाहिए, आपके सब्जेक्ट में, PCB में, और ऐसा नहीं है, जो जर्नल के लिए होता है, उनके लिए 50 होता है, STSC के लिए कम होता है, अब बात कर लेते हैं कि भाई, fees कितनी है, तो पहले state quota और management quota में आपको उता दो, जो management quota उनके लिए है, 2,50,000 पर साल का fees, ठीक है, और जो state quota है, उनके admission fees है, एक लाग, दो हजार, 1,02,599 रुपीज, admission fees जो आपको one time pay करने है, उसका नाम है, उसका है, 25,000, student fund, 5,000, library internet charges, 5,000, affiliation and inspection charges, 7,000, ठीक है, इसको total कर लेना, तो एप्रोक्स ऐसे ही आएगा, आपका 1,80,000 के आसपास, जो total हो जाएगा, ठीक है, रांकिंग और reputation की बात कर लिदते हैं, नेम है, इमाचल, dental, college, सुन्दन, अगर इसका आप देख सकते हो, education के लिए 3.5 out of 5 दी आवा है, फिर आपको faculty के लिए यहाँ बता रख है, good, infrastructure, excellent, reputation, excellent, अब चलो बात करते है, cut off की, भई, अगर आप यहाँ government के उससे आते हो, मैं general category के लिए for state quota वालों के लिए है, वो 355 to 380 marks, ठीक है, rank देख सकते हो, आप कितना जा रहा है, OBC के लिए 285 to 310 marks, SC के लिए 250 to 275 marks, ST के लिए 255 to 280 marks, यह आपकी ranks है, आप ranks से एक अच्छा estimate लगा सकते हो, आप बात करते हैं management वालों के लिए, तो भई, हिमाचल, dental, college, 70 marks, OBC 135 to 160 marks, SC के लिए 90 to 105 marks, ST के लिए 95 to 120 marks, तो यह है आपका management का, जो private dental college के जोजे seats होते हैं, उसके लिए मिलती है, वो है, ठीक है, अगर आपको फिर भी कोई डाउट होगा, गाइस, तो प्लीज मुझे को कमेंट करकर बता देना, ठीक है?